देखो, अपने पास चार चीजें हैं, एक है एटॉमिक साइज, एक है आयनाइजेशन पोटेंशियल, एक है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, एक है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। तो, अ, सबसे पहले हम पीरियोडिक टेबल में इनके जनरल ट्रेंड की बात करें तो एटॉमिक साइज नीचे आने पे क्या है, इंक्रीज होगा, और, और इस साइड से इस साइड यानी राइट से लेफ्ट जाने पे क्या है, इंक्रीज होगा, ठीक है। एटॉमिक साइज का ये पैटर्न चलता है पीरियोडिक टेबल में, और ionization potential, electron affinity and electronegativity का ये वाला पैटर्न चलेगा, ऊपर जाने पे इंक्रीज और राइट में जाने पे इंक्रीज, ठीक है। तो ये तो हो गया इनका जनरल पैटर्न। तो ये तो सब बच्चे नॉर्मली कर ही लेते हैं ना, इसमें तो क्या ही दिक्कत है, बट दिक्कत कहाँ होती है, एक्सेप्शंस में होती है, जो इनकी कॉमन एक्सेप्शन है, ठीक है। तो एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले एटॉमिक साइज की जो एक्सेप्शन पे क्वेश्चन जो सबसे सुपर हिट क्वेश्चन पूछा जाता है वो होता है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। देखो जर्कोनियम और हाफनियम का ऑलमोस्ट सिमिलर साइज होता है, क्यों, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। और लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन का रीजन क्या है, poor shielding effect of four F electron. देखो जनरली होना क्या चाहिए था, जनरली होना क्या चाहिए था, हाफनियम का साइज इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग हाफनियम का साइज बड़ा होना चाहिए था, बट लगभग बराबर होता है। क्यों, रीजन क्या है, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। और लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन का भी रीजन क्या है, बहुत बार पूछा गया है नीट में, poor shielding effect of four F electron, ठीक है। नेक्स्ट आयनाइजेशन पोटेंशियल की एक्सेप्शन की बात करें तो एक्सपेक्टेड क्या है, देखो अगर हम ऐसे पीरियड में जाएँगे lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, है ना, ऐसे क्या है इधर की साइड इंक्रीज होना चाहिए, ये अपना एक्सपेक्टेड है। बट रियलिटी में होता क्या है, रियलिटी में कुछ ऐसा आता है। हुआ क्या, बेरिलियम जो है वो बोरोन से आगे निकल गया और नाइट्रोजन जो है वो ऑक्सीजन से आगे निकल गया। क्यों निकल गया, क्योंकि सिंपल सी बात है, बेरिलियम और नाइट्रोजन की क्या है, देखो बेरिलियम की क्या है, फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल है, फुल्ली फिल्ड एस टू, और नाइट्रोजन में क्या है, पी थ्री यानी हाफ फिल्ड ऑर्बिटल है। तो ये fully filled and half filled क्या हो जाएँगे, मोर स्टेबल हो जाएँगे। तो याद करो आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना, तो ये ज्यादा स्टेबल हो जाएँगे तो इनसे इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना हो जाएगा मुश्किल, इसीलिए इनकी आयनाइजेशन पोटेंशियल थोड़ी थोड़ी ज्यादा हो जाएगी, है ना। कितनी ज्यादा सिंपल है, देखो जो अगला है ना, इससे अगला बोरोन है, बोरोन से आगे कूदा दो, नाइट्रोजन से अगला ऑक्सीजन था तो ऑक्सीजन से आगे कूदा दो, सिंपल ये याद रखना है। नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के एक्सेप्शन की बात करें तो देखो पी ब्लॉक में जनरली ये अपने को मिलना चाहिए था ना, ये पी ब्लॉक के क्या है ग्रुप है, जनरली क्या है ऊपर जाने पे क्या होना चाहिए था, इंक्रीज होनी चाहिए थी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, बट ये क्या है, ये एक्सपेक्टेड है, बट रियलिटी में होता क्या है, ये होता है। मतलब हुआ क्या, चेंज कहां पे आया, चेंज यहां पे आया, चेंज यहां पे आया पहली पोजीशन पे, हर ग्रुप में पहली पोजीशन पे चेंज आया। क्यों आया, देखो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है, हम किसी भी, हम किसी भी एटम को क्या है इलेक्ट्रॉन जब देंगे तो वो एनर्जी रिलीज करेगा ना, हम उसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे बोरोन, इस ग्रुप में बोरोन, इसमें कार्बन, इसमें नाइट्रोजन, इसमें ऑक्सीजन, ये क्या है स्मॉल साइज के है ना, देखो साइज नीचे की तरफ बढ़ता जा रहा है सब में, तो ये स्मॉल साइज के हैं, ये तो इनमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी तो इनको इलेक्ट्रॉन देने में मुश्किल आएगी, क्योंकि देखो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी तो इलेक्ट्रॉन देंगे जब तो वो रिपेल करेगा उसको, तो इलेक्ट्रॉन देने में मुश्किल आएगी, इसीलिए इनकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम हो जाती है। देखो बाकी सारा सेम है, बाकी सारा बिल्कुल सेम है, बस यहाँ पे पहली पोजीशन पे, यहाँ पे पहली पोजीशन पे चेंज आया है, ठीक है। रीजन क्या है, सेकंड पीरियड एलिमेंट्स के स्मॉलर साइज है ना, सेकंड पीरियड ये हो गया ना अपना सेकंड पीरियड, स्मॉलर साइज है, इसलिए मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा हो जाएगी तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन है ना, हमें क्या करना है, इसको इलेक्ट्रॉन देना है, तो इलेक्ट्रॉन देंगे तो ये रिपेल करेगा, मतलब इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम हो जाएगी, ठीक है, ये अपने को याद रखना है।
आयंस के कलर्स को याद करने की ट्रिक, सबसे पहले है chromium plus three. Chromium plus three होता है ग्रीन कलर का, तो इसको सिंपली याद रखना है green crops, green crops. Green से हमारे पास आया ग्रीन कलर और क्रॉप से हमारे पास आया chromium plus three, C R plus three, ठीक है। Next copper plus two, C U plus two होता है ब्लू कलर का, तो इसको कैसे याद रखना है, सिंपल एक वर्ड क्यूब, क्यूब, क्यूब में सी यू से हमें याद आएगा कॉपर प्लस टू और बी ई बी से हमें याद आएगा ब्लू, तो कॉपर प्लस टू होता है ब्लू कलर का, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है F E plus three, F E plus three होता है ब्राउन कलर का, तो सिंपल एक वर्ड याद रखना है फाइबर, फाइबर, फाइबर के एफ से हमें याद आएगा एफ ई प्लस थ्री और बी आर से हमें याद आएगा ब्राउन, ठीक है। अब लास्ट है M N plus two, M N plus two होता है पिंक कलर का, तो इसको याद रखने के लिए सिंपली एक वर्ड याद रखना है पोकीमोन, पोकीमोन, तो पोकीमोन से हमें याद आ जाएगा कि पिंक होता है एम एन प्लस टू, ठीक है।